क्या Bigg Boss 15 शो का हिस्सा बनने जा रही है Rhea Chakraborty? Rhea Chakraborty को लेकर पिछले कुछ समय से बस तो बना हुआ है कि Bigg Boss के घर में Rhea Chakraborty नजर आ सकती है, लेकिन अब एक ऐसा हिंट सामने आया है जिससे लग रहा है कि Bigg Boss 15 और Rhea Chakraborty का कुछ तो कनेक्शन है। एक्चुअली Rhea Chakraborty को रिसेंटली मुंबई में एक स्टूडियो के बाहर स्पॉट किया गया। ये वही स्टूडियो है जहां पर Bigg Boss सीजन 15 के दो कंफर्म्ड कंटेस्टेंट्स इस वक्त रह रहे हैं। ये वही स्टूडियो है जहां पर Bigg Boss सीजन 15 के दो कंफर्म्ड कंटेस्टेंट्स रिसेंटली नजर आए थे। अंधेरी का ये स्टूडियो है जहां पर कुछ ही दिनों पहले दलजीत कौर और तेजस्वी प्रकाश को देखा गया था। ये दोनों Bigg Boss सीजन 15 में जाने वाले हैं और ऐसे में सेम स्टूडियो के बाहर Rhea का स्पॉट होना कहीं ना कहीं इस तरफ इशारा करता है कि क्या Rhea भी Bigg Boss 15 में जाने वाली है। क्या मेकर्स के साथ Rhea Chakraborty की Bigg Boss के घर में जाने को लेकर चर्चा चल रही है? वेल, Bigg Boss में Rhea Chakraborty अगर आती है तो इसमें कोई ताज्जुब की बात भी नहीं होगी, क्योंकि Bigg Boss जाना जाता है कंट्रोवर्सीज के लिए और पिछले एक साल में सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी में अगर कोई फंसी तो वो Rhea Chakraborty ही थी। जहां Bigg Boss के मेकर्स को ऐसे ही कंटेस्टेंट की जरूरत होती है, वहीं Rhea Chakraborty को भी कहीं ना कहीं एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है जहां पर आकर वो अपनी साइड रख सके, अपनी बात कह सके, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत के जाने के बाद Rhea Chakraborty के बारे में बहुत कुछ कहा जा चुका है कि कैसे मतलबी है, गोल्ड डिगर है, इस तरह के आरोप Rhea पर चल चुके हैं। साथ ही ड्रग्स का मामला, सीबीआई का केस, ईडी का मामला, इतने मामले उन पर चल रहे हैं। तो ऐसे में Rhea Chakraborty अगर इस शो में आती है तो डेफिनेटली उन्हें एक प्लेटफॉर्म मिलेगा जहां से वो अपनी बात लोगों तक पहुंचाएगी। कहा जा रहा है कि अगर Rhea Chakraborty शो में आती भी है तो उनकी एंट्री को लेकर खुलासा शो के मेकर्स अभी करेंगे ही नहीं, ग्रैंड प्रीमियर के दिन ही करेंगे। हालांकि Rhea Chakraborty का स्टूडियो के बाहर स्पॉट होना एक इत्तेफाक भी हो सकता है।